Hnhuniquethe vision chemistry वाले चैनल पर सभी प्यारे विद्यार्थियों को बेटा प्यारा प्यारा सा प्यारा प्यारा सा बेटा good evening, very very important selected question बेटा आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं इस चैनल के माध्यम से। Hnhuniquethe vision chemistry wala MCQ and reaction and दूसरा चैनल जो है Hnhuniquethe vision chemistry wala, दोनों चैनल पर बेटा कंटिन्यूअस मीन्स जबरदस्त क्लासेस वीडियो दी जा रही हैं। ध्यान दीजिएगा, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके एक एक स्टेप को बेटा पे कंप्लीट करने का प्रयास करिए आप लोग भी बेटा, है ना। एक एक क्वेश्चन को सभी मैगजीन्स का एक चीज़ और ध्यान दीजिए बेटा, जितने भी हमारे प्यारे से स्टूडेंट्स हैं CBSE board, ICSE board या अदर किसी स्टेट के जो भी हमारे प्यारे से सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, उन सभी के लिए वीडियो ये, ये चैनल रामबाण साबित हो रहा है बेटा। इस समय माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके एक एक पॉइंट को बेटा पढ़िए आप लोग, सभी मैगजीन्स के चक्कर में मत पड़िए। आप सिर्फ Hnhuniquethe vision chemistry वाले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बट नोटिफिकेशन को ऑन करना मत भूलिएगा बेटा, जिससे पर डे आपको कंटिन्यूस लेक्चर बेटा मिलता रहे, आप तक पहुंचता रहे, कहने का मतलब है ना। और आप लोग माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके विधिवत स्टडी करते रहिए। किसी भी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन यदि आपके माइंड में आ रहा बेटा, बेशक बेहिचक बेधड़क होकर क्वेश्चन बेटा पुटअप कर सकते हैं, है ना। इस बात को ध्यान में रखिएगा। और जो भी नए स्टूडेंट्स बेटा जुड़े हैं, है ना, वो चैनल को सब्सक्राइब करें। और पर डे लेक्चर बेटा जितना भी लेक्चर पिछला हो गया है, आज के लेक्चर को माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पेपर कलम लेके बैठ जाएं। और जितने भी लेक्चर अब तक आप लोगों को पढ़ाए गए हैं बेटा, यदि यदि आप लोग चाहते हैं कि chemistry में ज़बरदस्त मार्क्स आए तो आप लोग माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके जितने भी लेक्चर हैं सभी लेक्चर को इस पंद्रह दिन में कंप्लीट कर लीजिए बेटा। जित है ना, Hnhuniquethe vision chemistry वाला MCQ and reactions इस चैनल पे कंटिन्यूअस वीडियो दी जा रही है। जितनी भी लेक्चर दी गई हैं सभी लेक्चर को पर डे दो से तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार बेटा देखिए, बार बार देखिए सारी वीडियो को। ज़बरदस्त chemistry में ज़बरदस्त मार्क्स चाहते हैं बेटा, है ना। तो चलिए बेटा इसी के साथ पेपर कलम लेके बैठिए, है ना, और very very important selected question की तरफ हम लोग बैठते हैं बेटा। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए बेटा, कहीं से किसी भी प्रकार का क्वेश्चन बेटा जाने न पाए, है ना मेरे लाल। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए, कहीं से भी किसी भी प्रकार का क्वेश्चन बेटा जाने न पाए। और माइंड पर डे बेटा स्टडी आप लोग कीजिए बेटा, ध्यान दीजिएगा बेटा, है ना। चलिए बेटा इसी के साथ हम लोग स्टार्ट हो जाते हैं very very important very very important selected question के लिए बेटा। क्लियर बेटा। चलिए यहाँ पर ध्यान दीजिए बेटा, एनिलीन को क्या करते हैं, क्या होता है जब एनिलीन को ब्रोमीन जल के साथ अभिकृत करते हैं, क्या होता है जब एनिलीन को ब्रोमीन जल के साथ अभिकृत करते में अभिक्रिया कराते हैं, है ना। Very very important selected questions है, ध्यान दीजिएगा। CBSE board में ये क्वेश्चन पूछा गया है दो हज़ार पाँच में, फिर अट्ठारह में, फिर बेटा ये सत्रह, पंद्रह, सोलह, है ना। कंटिन्यूअस मतलब कि कई बार ये क्वेश्चन CBSE board वालों के लिए इंपॉर्टेंट है।
यूपी बोर्ड के सभी विद्यार्थियों के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही है, लेकिन CBSE board वाले भी बेटा ध्यान दीजिएगा। क्लियर? क्या कहा गया कि एनिलीन को जब ब्रोमीन जल के साथ इसको डिजॉल्व कर मीन रिएक्ट कराते हैं तो क्या होता है, है ना। चलिए आइए देखते हैं। आप लोग माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पेपर कलम लेके बैठिए बेटा, कहीं से किसी भी प्रकार का क्वेश्चन छूटने ना पाए बेटा। क्लियर? बात समझ में आ गई बेटा? चलिए ध्यान देते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहा गया कि एनिलीन जो है, ध्यान दीजिए देते बेटा, एनिलीन है ना बेटा, एनिलीन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा बेटा? C six H five N H two. किसके साथ कहा गया बेटा? बोलिए, ब्रोमीन जल के साथ अभिकृत कराएंगे, क्या बनेगा बेटा? Two comma four comma six tri bromo aniline, tri bromo aniline. आ गई बात समझ में? इंपॉर्टेंट है, सिलेक्टेड क्वेश्चन है, मैं फिर बता रहा हूँ CBSE board वाले बेटा ध्यान दीजिएगा। क्या बनेगा? Two comma four comma six hyphen tri bromo aniline, सफेद अवक्षेप बनता है बेटा। क्लियर? ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पर क्या करेंगे, three B R two, clear बेटा, ये हो गया है ना। अब इसमें करते क्या हैं, कहा गया ब्रोमीन, इस एनिलीन की ब्रोमीन जल के साथ जब रिएक्ट कराएंगे इसकी, क्या बनेगा बेटा? ध्यान देते हैं बेटा, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िएगा। ये आपका एन एच टू हो गया। एक मिनट जरा देख लेते हैं, क्लियर है, दिख रहा है ऊपर की तरफ। आ, इसको थोड़ा मैं नीचे की तरफ करने का प्रयास कर रहा हूँ, है ना, जिससे दिखे आप लोगों को। अब दिख रहा होगा, है ना। तो ये एन एच टू हो गया और फिर कहा गया two comma four comma six, मतलब बेटा एक ब्रोमीन यहाँ पर, फिर बेटा ब्रोमीन यहाँ पर, फिर बेटा ब्रोमीन यहाँ पर। ब्रोमीन की पोजीशन जो होगी बेटा अल्टरनेट फॉर्म में, देखिए बेटा, है ना, अल्टरनेट फॉर्म में। फिर ब्रोमीन, क्लियर, गैप है बेटा एक एक बॉन्ड का कार्बन का। तो यहां पर अब क्या सेव बेटा, तीन हाइड्रोजन बेटा, देखिए यहां पर ब्रोमीन कितने बेटा, सिक्स हैं, मतलब three into three, three into two is equal to कितना हो गया बेटा, सिक्स हो गया ना। सिक्स में से हमने थ्री ब्रोमीन का यूज कर लिया। अब ये ती, अब ये ती, ये ब्रोमीन जहां जहां पर बेटा जुड़ेंगे वहां वहां से एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करेंगे, मतलब तीन हाइड्रोजन, तीन ब्रोमीन आपको यहां से मिल गया बेटा और तीन हाइड्रोजन आपको मिल जाएगा। क्लियर? तो क्या बना लेंगे बेटा, थ्री एच बी आर। तो यहां पर लिख सकते हैं बेटा क्या, थ्री एच बी आर। कैसे? ये ब्रोमीन जहां जहां पर जुड़ेगा वहां वहां से एक हाइड्रोजन रिप्लेस होगा। क्लियर? और ये यहाँ पर सिक्स ब्रोमीन थे, थ्री का यूज हुआ, थ्री बच गए, तो क्या हो गया बेटा, three H B R, three H B R. बात समझ में आ गई बेटा? देखिए रिएक्शन, रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा बेटा। ये है क्या बेटा, एनिलीन। ये क्या है बेटा, ब्रोमीन वाटर।
है ना, एक्वस फॉर्म। ये क्या बेटा, two comma four comma six, देखिए बेटा कलर चेंज करके बता रहे हैं, one comma one two three four five and six. तो क्या बोलेंगे बेटा, two comma four comma six tri bromo, क्या हो जाएगा बेटा, ट्राई ब्रोमो एनिलीन, एनिलीन। आ गई बात समझ बेटा। तो यहाँ पर एनिलीन की ब्रोमीन जल के साथ अभिक्रिया करा के हम लोगों ने two comma four comma six hyphen tri bromo aniline बना लिया बेटा। बात समझ में आ गई बेटा? किसी कोई दिक्कत बेटा? बोलिए बेटा, बोलिए बेटा, क्लियर? बात समझ में आ गई बेटा? Very very important selected question बेटा, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िएगा, कहीं से किसी भी प्रकार का क्वेश्चन छूटने ना पाए बेटा। बात समझ में आ गई बेटा ना? इसी को आप ये भी लिख सकते हो क्या, ब्रैकेट में लिख लीजिएगा ट्राई ब्रोमो एनिलीन, है ना बेटा। और ये क्या है बेटा, थ्री एच बी आर क्या है, हाइड्रोब्रोमिक एसिड। क्या हो जाएगा बेटा, हाइड्रोब्रोमिक, हाइड्रोब्रोमिक एसिड बेटा। क्लियर, बात समझ में आ गई बेटा ना? एक एक क्वेश्चन को समझने का प्रयास कीजिए बेटा। एनिलीन का कहीं कहीं पर बेटा फॉर्मूला नोट में यहाँ पर समझ सकते हैं, कहीं कहीं पर बेटा इसका फॉर्मूला लिखा होता है C six H five N H two. क्या लिखा होता है बेटा, C six H five N H two. इसका मतलब क्या है बेटा, ये, ये है क्या बेटा, ये एनिलीन है लाल, एनिलीन। बात समझ में आ गई ना। अब हम लोग एनिलीन के 200 डिग्री सेल्सियस पर सांस सल्फिक एसिड के साथ में रिएक्शन कराएंगे तो क्या बनेगा, है ना, पैरा एमिनो बेंजीन सल्फोनिक एसिड बनेगा। कैसे बनेगा बट इस चीज़ को हम लोग यहाँ पर देखते हैं बेटा। बात समझ में आ गई, रिएक्शन समझ में आ गई बेटा। रिएक्शन को नो-, नोट कीजिए बेटा। Hnhuniquethe vision chemistry वाले का कॉन्सेप्ट है, रटना नहीं बेटा, समझना है। यूपी बोर्ड के जितने भी प्यारे से स्टूडेंट्स हैं, CBSE board के या अदर किसी स्टेट के इंटरमीडिएट के जितने भी प्यारे से स्टूडेंट्स हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक और शेयर करें और पर डे कंटिन्यूस बेटा वीडियो देखते रहिए। जितना भी लेक्चर है सभी लेक्चर को रोज देखिए बेटा, तीन से चार बार। ये बात समझ में आ गई बेटा। चलिए बेटा, एनिलीन की 200 डिग्री सेल्सियस पर सांस सल्फिक एसिड के साथ में जब रिएक्शन कराएंगे बेटा तो गिव्स आउट फॉर्म में बनने वाला प्रोडक्ट मींस मेजर कंपाउंड कौन सा होगा, कौन सा होगा बेटा, para amino benzene sulphonic acid. But कैसे, आइए चलिए देखते हैं बेटा, है ना। रिएक्शन बेटा नोट कीजिए बेटा जल्दी से आप लोग, रिएक्शन में कुछ है नहीं बेटा, नोट कीजिए जल्दी से, जल्दी से बेटा नोट कीजिए आप लोग, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके बेटा पढ़िए आप लोग, कहीं से भी समझ आ गया बेटा। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। आप लोग बेटा पर डे जितनी भी रिएक्शन कराई जा रही हैं, आप लोग रिएक्शन को माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए और जितना भी लेक्चर दिए गए हैं सभी लेक्चर को बेटा कई बार इसको देखिए समझिए, है ना। क्या कहा गया, एनिलीन, ध्यान दीजिएगा बेटा, देखो बेटा Aniline formula C six H five N H two benzene है ना, किसके साथ? सांद्र H two S O four. Temperature बेटा बोलो मेरे लाल 200 डिग्री सेल्सियस। क्या बनेगा देखते हैं बेटा यहाँ पर। अब एक चीज़ यहाँ समझ लीजिए, पहले मैं रफली समझा दे रहा हूँ बेटा, नोट में यहाँ समझ लीजिए क्या है। देखिए बेटा, जो ये एच टू एस ओ फोर है लाल, सांद्र सल्फ्रिक एसिड है, बट यहाँ से ग्रुप जो हम ब्रेक करते हैं S O three H sulphonic group, क्या होगा बेटा ये सल्फोनिक ग्रुप, क्लियर बेटा? सल्फोनिक ग्रुप, सल्फोनिक ग्रुप जब एनी किसी कंपाउंड या किसी के साथ जुड़ता है तो ये कन्वर्ट हो जाता है बेटा किसमें, ये एसिड में। कैसे? सल्फोनिक एसिड, ध्यान दीजिए बेटा, यहाँ से हम एक ग्रुप निकालेंगे एस ओ थ्री एच, ये अपने माइंड में बेटा सेट कर लीजिए। अब यहाँ पर क्या करेंगे बेटा, ध्यान देते हैं, ध्यान दीजिए बेटा, एन एच टू और यहाँ पर S O three H, S O three H और प्लस में क्या बचा बेटा, देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर हमने देखा कि एक ऑक्सीजन दो हाइड्रोजन, मतलब बेटा एच टू ओ है ना, एच टू ओ। देखिए बेटा रिएक्शन समझ में आ गई, समझिएगा बेटा फिर से, ये एनिलीन है मेरे लाल, क्या है बेटा, एनिलीन है, क्लियर। ये क्या है, सांद्र सल्फ्रिक एसिड है, ऑयल ऑफ विट्रॉयल लिखते हैं, लिख लीजिए भी, सल्फ्रिक एसिड, सल्फ्रिक एसिड है ना, ब्रैकेट में बेटा लिखेंगे oil of vitriol, oil of vitriol है ना बेटा, ऑयल ऑफ विट्रॉयल कशिश का तेल भी इसे बोलते हैं, किसे, सल्फ्रिक एसिड। ये क्या बेटा, para amino benzene sulphonic acid, para पे है ना बेटा ये, देखिए देखिए para amino benzene benzene sulphonic जुड़ गया ना बेटा, एसिड हो जाएगा। तो para amino benzene sulphonic acid important reaction से बेटा, मैं फिर से बता रहा हूँ, रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, रिएक्शन इंपॉर्टेंट बेटा, नोट कर लीजिएगा बेटा, बात समझ में बेटा, रिएक्शन नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है बेटा ये, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, जल्दी नोट कीजिए लाल। तो रिएक्शन समझ में आ गया बेटा, यहाँ पर एनिलीन की जब सांद्र सल्फ्रिक एसिड के साथ में 200 डिग्री सेल्सियस पर रिएक्शन कराते हैं बेटा, पैरा एमिनोबेंजीन सल्फोनिक एसिड बनके तैयार हो जाता है बेटा, क्लियर। ये क्या है बेटा, मालूम होगा आप लोगों को, वाटर है मम, है ना। रिएक्शन बेटा जल्दी नोट कीजिए। फिर हम लोग अब क्या करेंगे नेक्स्ट वाली रिएक्शन में कि बेंजीन सल्फोनिक एसिड की रिएक्शन हम लोग करा देंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ में। जब इसके साथ में कराएँगे बेटा तो बन के तैयार क्या होता है, sodium benzene sulphonate, sodium benzene sulphonate कैसे होगा अभी हम लोग देखते हैं, है ना। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए, कहीं से किसी भी प्रकार का क्वेश्चन जाने नहीं पाए बेटा, ध्यान दीजिएगा बेटा।
माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए बेटा। नोट कर लिया लाल? नोट कर लिया बेटा आप लोगों ने? ध्यान देते बेटा आप, आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, मुझे उम्मीद है। हाँ ज़बरदस्त बेटा, इंपॉर्टेंट है, पढ़ते ही बेटा आप लोग माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके एक एक क्वेश्चन को बेटा आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं, कहीं से किसी भी प्रकार का जाने न पाए बेटा, ध्यान दीजिएगा बेटा। तो यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट वाले में क्या करेंगे बेटा बताइए, हम नेक्स्ट वाले में क्या करने जा रहे हैं बेटा, मतलब यहाँ पर जो हम लोग रिएक्शन पढ़ेंगे इसमें क्या करेंगे बेटा कि इसमें बताया गया कि एनिलीन की जो ये बेंजीन सल्फोनिक एसिड जो है इसकी सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ जब रिएक्शन कराएंगे बेटा तो इससे बनने वाला प्रोडक्ट कौन सा होगा, मेजर कंपाउंड्स कहने मतलब कौन सा होगा बेटा, बेंजीन कौन सा होगा बेटा बोलिए, sodium benzene sulphonate, sodium benzene sulphonate, sodium benzene sulphonate. Formula क्या होता है कौन बताएगा बेटा इसमें, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट का फार्मूला क्या होता है? चलिए हम लोग रिएक्शन की तरफ चलते हैं, देखते भी। आप लोग माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए बेटा, है ना। ये रिएक्शन सारी बेटा सभी बोर्डों के लिए इंपॉर्टेंट है, किसी भी स्टेट के किसी सेकेंड ईयर के जो भी स्टूडेंट्स हैं बेटा, अदर स्टूडेंट भी बेटा देख सकते हैं, अदर स्टूडेंट भी बेटा देखते जाइए वीडियो को, इंपॉर्टेंट सभी के लिए है, है ना। किसके साथ, benzene sulphonic acid C six H five ऐसे लिख लेते हैं, है ना, एस ओ थ्री एच और प्लस बेटा सोडियम हाइड्रोक्साइड मतलब एच ओ एन ए, इसको ऐसे लिख लेंगे, कोई दिक्कत, समझने के लिए बेटा आपके लिए कर दिया। यहाँ से एच टू ओ को ब्रेक कर दीजिए, ब्रेक करने पर क्या बचा, मतलब यहाँ पर कहा गया कि benzene sulphonic acid, benzene sulphonic acid की रिएक्शन जब हम किसके साथ, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराते हैं तब सोडियम बेंजीन सल्फोनेट प्राप्त कर लेते हैं। क्या प्राप्त कर लेते हैं, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट, है ना। देखिए बेटा अब जो शेष बचा बेटा इसको यहाँ लिखिएगा, क्या हो जाएगा, सी सिक्स एच फाइव और ये एस ओ थ्री एच, यहाँ से ब्रेक हो जाएगा, एच हट गया तो बेटा यहाँ क्या हो जाएगा, एन ए और प्लस में क्या बच गया बेटा, एच टू ओ। ध्यान दीजिएगा इसमें कौन सा ग्रुप यहाँ प्रेजेंट है बेटा, सल्फोनिक ग्रुप। नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट बेटा, कौन सा ग्रुप है बेटा, सल्फोनिक ग्रुप। कौन सा हो जाएगा, sulphonic group, sulphonic group. Clear, तो ये आपका सल्फोनिक ग्रुप हो जाएगा ना, सल्फोनिक ग्रुप जो एसिड में कन्वर्ट हो गया। क्लियर, तो ये इसका नेम क्या है बेटा, बेंजीन सल्फोनिक एसिड। क्या है बेटा, benzene, benzene sulphonic, benzene sulphonic acid, है ना बेटा। और ये क्या है, sodium sodium hydroxide, sodium hydroxide, sodium hydroxide, है ना बेटा। ध्यान देंगे बेटा, ये क्या हो जाएगा, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट। क्या हो जाएगा बेटा, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट, माइंड आप लोग बेटा माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके एक एक क्वेश्चन को पढ़िएगा बेटा, है ना। और ये क्या हो गया बेटा, वाटर, क्लियर। तो ये सोडियम क्या हो जाएगा, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट, है ना। ध्यान दीजिएगा बेटा, रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, इसी चीज को चाहते बेटा हम यहाँ पर रिएक्शन को चेंज कर देते, दूसरे तरीके से देते। कैसे देते इसको, इसी को हम देना चाहते बेटा इस रिएक्शन को, तो ये ऐसे हो जाती बेटा। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ये है तो एस ओ थ्री एच हो गया और प्लस बेटा ये एन ए ओ एच, तो किस सॉल्ट फॉर्म में क्या बन के तैयार होता है बेटा, यहाँ पर ध्यान दीजिए क्या हो जाता है बेटा। तो यहाँ पर हम लोग बनाते हैं यहाँ पर क्या बेटा, ये, ये एस ओ थ्री और ये एन ए और प्लस ये एच टू ओ, क्लियर। ध्यान दीजिएगा बेटा, रिएक्शन को आप चाहे ऊपर जैसे दिया गया वैसे कर सकते हैं, चाहे जैसे नीचे दिया गया बेटा वैसे भी कर सकते हैं, दोनों रिएक्शन बेटा सही है। बात समझ में आ गई बेटा ना। ध्यान दीजिएगा बेटा यहाँ पर इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बेटा, क्लियर, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बेटा। तो ये बात समझ में आ गई आप लोगों के कि जब हम लोग बेंजीन सल्फोनिक एसिड के सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया कराते हैं तब बेंजीन, तब सोडियम क्या बन के तैयार होता है बेटा, तब बन के तैयार होता है बेटा सोडियम बेंजीन सल्फोनेट। अब यदि हम इसी सोडियम, इसी सोडियम बेंजीन सल्फोनेट की रिएक्शन यदि बेटा हम एन ए ओ एच के साथ कराते हैं लाल, किसके साथ बेटा, N A O H. N A O H क्या है बेटा, सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या है बेटा ये, सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्षार है बेटा, प्रबल क्षार, सोडियम हाइड्रोक्साइड। इसी के साथ रिएक्शन कराएंगे तो हम इस रिएक्शन में हम लोग क्या बना लेंगे बेटा, फिनॉल बना लेंगे। क्या बना लेंगे बेटा, फिनॉल। तो हमने देखा बेटा यहाँ पर ये सल्फोनिक ग्रुप, फिर ये सल्फोनेट, फिर बेटा किसमें ब्रेक हो गया, ऑल में, है ना। कैसे होगी रिएक्शन, इस रिएक्शन को समझने के लिए चैनल से जुड़े रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर कीजिए। इंपॉर्टेंट, जबरदस्त इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कहने मतलब सिलेक्टेड क्वेश्चन आप तक इस चैनल के माध्यम से पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं। जितनी भी लेक्चर अब तक हमने दिए हैं सभी लेक्चर को पर डे दो से तीन बार सभी लेक्चर को आप देखिए कंटिन्यूअस। यदि आप चाहते हैं chemistry में ज़बरदस्त मार्क्स आए तो आज अभी से पेपर कलम उठा के बैठ जाइए बेटा। चलिए बेटा अब हम लोग रिएक्शन की तरफ बढ़ते हैं, कैसे क्या है। मतलब यहाँ पर हम लोगों ने एक बार रफली समझ लेते हैं कि बेंजीन सल्फोनिक एसिड की रिएक्शन सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराने पर बेटा सोडियम बेंजीन सल्फोनेट प्राप्त कर लिया। अब इसकी रिएक्शन बेटा हम लोग क्या करेंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराएंगे तो फिनॉल बनाएंगे, बट कैसे आइए देखते हैं, है ना। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए, किसी भी प्रकार का क्वेश्चन बेटा छूटने न पाए, है ना। माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए, एक एक पॉइंट को आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं बेटा, है ना। कहीं किसी भी प्रकार का क्वेश्चन बेटा जाने न पाए, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा बेटा। तो क्या करेंगे बेटा यहाँ पर, यहाँ पर क्या करेंगे, कहा गया बेंजीन मतलब सोडियम बेंजीन सल्फोनेट मतलब सी सिक्स एच फाइव और क्या बना गया बेटा बताइए बेटा, S O three N A plus किसके साथ बेटा, sodium hydroxide N A O H के साथ। तो रिएक्शन तो हो गया बेटा, रिएक्शन कोई दम ही नहीं है। क्या टूटेगा देखो इसमें कैसे, बताइए बेटा।
बोलिए बेटा अब कैसे क्या हो जाएगी रिएक्शन? फिनॉल बनाना है, कुछ नहीं है मेरे लाल, क्यों परेशान होते हो, वही छोटा सा एग्जाम्पल। ब्रेक हो गया, जो ब्रेक हुआ इसको लिख दीजिए, क्या हो जाएगा बेटा यहाँ पर कितनी बार एन ए है, टू है तो लिखेंगे एन ए टू, है ना, और ये एस ओ थ्री और प्लस में क्या बचा C six H five O H, क्या बन गया बेटा C six H five O H. Clear. ये है क्या बेटा, अभी अभी रिएक्शन में हम लोगों ने पढ़ा सोडियम, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट, है ना बेटा, और ये क्या है बेटा सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्या हो जाएगा लाल, सोडियम हाइड्रोक्साइड। ये क्या है बेटा, राइट, क्लियर। मेजर कंपाउंड की तरफ चलते हैं, ये क्या है बेटा फिनॉल। आ गई बात सुन बेटा, फिनॉल। इसी रिएक्शन बेटा दूसरे तरीके से कर सकते हैं, कैसे, देखो बेटा, देखो बेटा मैं फिर बता रहा हूँ, किसी भी चीज़ को यहाँ पर मैं कोशिश ये करता हूँ कि डायरेक्टली मैं आपको रिएक्शन को बड़े अच्छे तरीके से समझा ले जाऊँ, टाइम हम लोगों का बच जाए बेटा, क्योंकि हम लोग पास टाइम ही इस समय इंपॉर्टेंट है, है ना। अगर हम लोग टाइम पर बेटा फोकस करेंगे तो मैं प्रॉमिस करता हूँ कि किसी भी प्रकार का की दिक्कत नहीं आएगी। क्लियर। तो यहाँ पर ये एन ए टू और बेटा ये एस ओ थ्री, क्लियर, ध्यान दीजिए बेटा, बात समझ आ गई। रिएक्शन चाहे ऐसे कीजिए ऐसे कीजिए, ये है क्या, ये है क्या बेटा, लिख दे रहा हूँ यही चीज़ बेटा, क्या है बोलिए बेटा, sodium benzene sulphonate, sodium benzene sulphonate, sodium benzene sulphonate, लिख लीजिए वैसे, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट। ये क्या है बेटा, एन ए ओ एच क्या होता है लाल, sodium hydroxide, sodium hydroxide formula क्या हो जाएगा बेटा, एन ए ओ एच, प्रबल क्षार। क्लियर। ये क्षार है कि क्या है बेटा, ये क्षार है, पहचान ओ एच, मतलब इसको, इसका जब आयनाइजेशन करते हो एन ए ओ एच का तो ये किसमें ब्रेक हो जाएगा बेटा, एन ए प्लस और ये बेटा हाइड्रोक्सिल आयन। क्लियर बेटा, ध्यान दीजिएगा, ये इंडिकेट कर रहा कि एन ए ओ एच क्या है बेटा, ये, ये इंडिकेट कर रहा है बेस अल्काइलिन। क्लियर बेटा, समझ में आ गई। और ये क्या है बेटा, फिनॉल, क्या है बेटा मेरे लाल, फिनॉल, और ये सोडियम सल्फेट। बात समझ में आ गई बेटा। Very very important selected questions आप तक बेटा पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं। Means Hnhuniquethe vision chemistry wala channel आप तक बेटा वीडियो को ज़बरदस्त पहुंचाने का तरी प्रयास कर रहा है बेटा, तो किसी भी प्रकार का क्वेश्चन छूटने ना पाए बेटा। मैं फिर बता रहा हूँ बेटा, मैं फिर बता रहा हूँ बेटा, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़िए, क्वेश्चन कहीं से भी जाने ना पाए। मैं फिर बता रहा हूँ, बात समझ में बेटा, क्वेश्चन जाने ना पाए बेटा कहीं से भी, है ना। और इसी को अगर आप दूसरे तरीके से करना चाहते हैं बेटा इसी चीज़, ये तो रिएक्शन हो गई आपकी ना, बात समझ में आ गई ना। रफली थोड़ा एक आपको यहाँ पर समझा दे रहा हूँ, थोड़ा समझ लीजिएगा, रिएक्शन कर लीजिएगा यहाँ पर घर पर। मतलब ये दूसरे टाइप की दूसरी रिएक्शन हो जाएगी, जैसे दिया गया बेटा C six H five S O three N A दिया गया, इसकी सोडामाइड के साथ रिएक्शन करा दीजिए, N A N H two के साथ रिएक्शन कराएंगे बेटा। जब रिएक्शन कराएंगे गिब्स आउट फॉर्म में क्या बन जाएगा बेटा, इतना पोर्शन निकाल के बाहर कर दीजिए तो बचेगा क्या बेटा, C six H five N H two और फिर प्लस में बेटा क्या बन गया, N A two S O three, है ना। रिएक्शन, अगली रिएक्शन ये भी नोट कर सकते हैं, मतलब कि सोडियम, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट से आप एनिलिन कैसे बनाएंगे, तो ऐसे बनाएंगे। देखो बेटा सोडियम के साथ रिएक्शन करा देंगे बेटा, है ना, तो इसमें से N A two S O three break हो जाएगा, जो शेष बचेगा वही क्या है, C six H five N H two. Important reaction है बेटा, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। पेपर कलम लेके बैठी बेटा, एक एक क्वेश्चन को आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं। ना तो मास्टर माइंड पढ़िए, ना विद्या, ना अवतार, ना किसी भी मैगजीन्स को मत पढ़िए बेटा। समय भी इतना नहीं है कि आप कई सारी मैगजीन्स को लेके बैठेंगे। Hnhuniquethe vision chemistry वाले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जितने भी लेक्चर दिए गए सभी लेक्चर को, एक एक लेक्चर को पढ़िए बेटा। और यूट्यूब पे जो टीचर आपको समझ, समझ में आएगा अच्छा पढ़ा रहा, मीन्स जिसकी लैंग्वेज आपको समझ में आ रही है, अच्छा तो सब पढ़ाते हैं, लेकिन जिसकी लैंग्वेज आपको समझ में आ जाए उसका फुल सपोर्ट कीजिए बेटा, है ना। तो बेटा इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। मैं आप लोगों से फिर कह रहा हूँ, यदि आप लोग चाहते हैं कि chemistry में ज़बरदस्त मार्क्स आएँ, यदि आप लोग बेटा चाहते हैं कि chemistry में ज़बरदस्त मार्क्स आए, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक बेटा शेयर कीजिए, है ना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेटा आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं। मैं फिर कह रहा हूं बेटा इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, है ना, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, कहीं से किसी भी प्रकार का क्वेश्चन जाने न पाए। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि पेपर कलम लेके बैठ जाइए, अब आंखें खोल लीजिए बेटा, बात समझ में आ गई बेटा ना, है ना। ऐसे मिलती जुलती रिएक्शन कई प्रकार की कर सकते हो बेटा। इसमें कुछ नहीं, जैसे ये बेंजीन सल्फेन, ये देखो बेटा सोडियम बेंजीन सल्फोनेट के साथ करा दिया गया, अगली रिएक्शन उठा के करा सकते हो किसके साथ, बेंजीन सल्फोनिक एसिड के साथ करा के देखो बेटा, मतलब रफली ऐसे समझा देना बेटा, समझिएगा। मतलब C six H five S O three H plus इसके किसके साथ, एच टू के साथ करोगे, ऐसे बना दो एच ओ एच किस आउट फॉर्म में, तो ये क्या कर देगा बेटा, देखो सी सिक्स एच फाइव, ये C six, C six H five H, मतलब ये क्या हो गया बेटा, सी सिक्स एच सिक्स हो गया, प्लस में क्या निकल गया बेटा, दो हाइड्रोजन और एक एस ओ थ्री यहाँ पर, एक ऑक्सीजन है, तो क्या हो जाएगा बेटा H two S O four. लो तो ये भी रिएक्शन हो गई। रिएक्शन को करना सीख जाओ बेटा बस। कहने का मतलब जैसे ये कहा गया क्या बेंजीन सल्फोनिक एसिड की जल के साथ मतलब इसके साथ रिएक्शन कराएगी तो क्या बन के तैयार हो, बेंजीन बन के तैयार हो गया कि नहीं बेटा, तैयार हो गया। बात सुना कि नहीं बेटा, बात सुना नहीं बेटा, क्लियर, किसी को कोई दिक्कत नहीं बेटा, बात समझ में आ गई लाल ना।
क्लियर? ऐसे ही very very important selected question पढ़ने के लिए Hnhuniquethe vision chemistry वाले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेटा, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक बेटा शेयर कीजिए, है ना। तो इसी प्रकार very very important selected question पढ़ने के लिए बेटा आपने इस चैनल को Hnhuniquethe vision chemistry वाले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ध्यान दीजिएगा, फॉर्मूले जरूर याद कर लीजिएगा। फॉर्मूले जितने भी आपको मैं करा देता हूँ कि सभी रिएक्शन में सबसे प्लस पॉइंट है बेटा, सबसे प्लस पॉइंट है, यूनिक है बेटा ये Hnhuniquethe vision chemistry. मतलब जैसे हमने रिएक्शन, कोई भी रिएक्शन कराते हैं तो उसका नेम आप अलग पेपर में लिखिए, है ना, एक बढ़िया सी नोट्स बनाइए। मान लीजिए C six H five S O three H क्या पता है, अरे ये तो बताया गया था क्या, benzene sulphonic, benzene sulphonic acid. फिर अगला सेंस लगा लो, अरे ये क्या बताया गया था क्या, C six H five, C six H five S O three N A, ये क्या बताया गया था, सेंस लगा लो क्या, सोडियम, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट। इसी प्रकार से लिख लिया करो सी सिक्स एच फाइव क्या बताया गया, अरे तो फिनॉल बताया गया था, है ना। इस मतलब इस टाइप के क्वेश्चन, मतलब कि सारी चीज़ें आप नोट्स में लिखते जाइए, नोटबुक बनाइए बढ़िया, टेक्स्ट बुक बढ़िया से ज़बरदस्त। जब एक एक चीज़ को मैं आपको बता रहा हूँ तो आप उसको करिए ना, क्यों बेटा, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ने का प्रयास कीजिए बेटा। चलिए बेटा, ऐसे ही very very important selected questions के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कीजिए और नेक्स्ट लेक्चर का आप लोग वेट कीजिए, है ना। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तो बेटा शेयर कीजिए, जो ऑफलाइन क्लासेस नहीं ले सकते ऑनलाइन आप लोग भी सपोर्ट करो बेटा ना शेयर करके। मैं आप, आप लोगों तक very very important selected question पहुंचा रहा हूं, तो आप लोग भी फुल सपोर्ट कीजिए बेटा चैनल को शेयर करके, है ना। और जितने लेक्चर दिए हैं मैं फिर बता रहा हूँ, जितना लेक्चर दिया सभी लेक्चर को एक बार नहीं, दो दो तीन तीन चार चार बार बेटा कंप्लीट कर लीजिए पंद्रह दिन में बेटा आप लोग, है ना। चलिए बेटा नेक्स्ट लेक्चर का वेट कीजिए आप लोग, ऐसे ही very very important selected question के लिए। ओके, बेस्ट ऑफ लक मेरे लाल।